बीजेपी तो लोकतंत्र को खत्म करने पर आमादा है ही। ये काम बीजेपी ही कर सकती है, क्योंकि इतनी घटिया सोच और किसी भी दल का नहीं हो सकता। मध्य प्रदेश में बीजेपी हारी थी, जनादेश कांग्रेस के पक्ष में गया था, कांग्रेस को तोड़कर उन्होंने सरकार बनाई थी। महाराष्ट्र में भी जिस तरीके से शिवसेना को तोड़ा, फिर उसके बाद शरद पवार जी की पार्टी को तोड़ा, तो तोड़ने वाले तोड़ने की वाहवाही भले लूट लें, सच तो ये है कि अंदर से खुद भाजपा टूट चुकी है। modi जी का जादू खत्म हो गया, क्योंकि उसमें लंबे लंबे हवाई हवा हवाई घोषणाएं थी। वो हवा हवाई घोषणाएं आज तक नौ साल में अमली जामा नहीं ले पाई। आज पूरे देश का नौजवान बेरोजगारी का दंश झेल रहा है। जब से भाजपा सरकार आई, सरकारी नौकरियां गए, भूले बिसरे कभी कोई जगह निकाल विज्ञापन आया भी तो भ्रष्टाचार के बलबूते चढ़ गई। यही नहीं, आज महंगाई की आग में देश की जनता जल रही है। दलित भी हिंदू है, आदिवासी भी हिंदू है, पिछड़े भी हिंदू हैं, तो हिंदुत्व राष्ट्र की मांग करने वाले लोग क्यों नहीं ऐसे अपमान की घड़ी में अपमानित करने वालों के खिलाफ आवाज उठाते हैं, बल्कि चुप्पे हो जाते हैं, क्योंकि उनको मौन सहमति और मौन स्वीकृति उनको मिलती है, उनकी बोलती बंद हो जाती है, चूहे के बिल में घुस जाते हैं। लेकिन अगर स्वामी प्रसाद मौर्य इन्हीं दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों के सम्मान स्वाभिमान की बात करते हैं, तो स्वामी प्रसाद मौर्य का सिर काटने के लिए, हत्या करने के लिए, हत्या करने वाले को इक्यावन करोड़ इक्यावन लाख की सुपारी देने वाले, जीप काटने वाले को इक्कीस लाख ग्यारह लाख की सुपारी देने वाले, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करने की कतार में करीब डेढ़ साल से लगे हैं श्री ओम प्रकाश राजभर जी। समाजवादी गठबंधन से निकलने के बाद लगातार उनका ये प्रयास था कि भारतीय जनता पार्टी में पहुंचकर हम मंत्री बने, और लगातार तब से उनकी ये कवायद चल रही है। खुद की दाल तो अभी तक गली नहीं, खुद तो मंत्री अभी बने नहीं, मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं और दूसरों को मंत्री बनाने का ठेका ले रहे हैं, खुद का कहीं ठिकाना नहीं और दूसरों की ठेकेदारी कर रहे हैं। तो जैसे किसी भी नाटक में एक जोकर होता है, वैसे राजनीतिक पटल पर ओम प्रकाश राजभर जी एक विदूषक के रूप में काम करते हैं। इससे सिवाय उनकी कोई भूमिका नहीं है।
4PM News Network में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं क्षितिजकांत। आपको बता दें, देश की राजनीति पे अगर हम चर्चा करें तो देश की राजनीति इस समय ज़बरदस्त उथल-पुथल है और uttar pradesh की राजनीति पे अगर हम आते हैं तो यहाँ पर एक अहम चेहरा है, एक राजनीति में एक अहम रोल अदा करते हैं स्वामी प्रसाद मौर्य जी। विपक्षी दल से हैं, जो मुख्य विपक्षी दल माना जाता है uttar pradesh का samajwadiparty. बात करेंगे और जानेंगे कि अभी जो मौजूदा हालात जो चल रहे हैं uttar pradesh में, जो सुबह सुबह एक ट्वीट वायरल होता है जयंत जी का, उस पर भी चर्चा करेंगे और मध्य प्रदेश में जो हलचल जो चल रही है उस पर भी चर्चा करेंगे। अ, स्वामी जी, आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
एक सुबह सुबह एक ट्वीट सभी Social Media पे लगातार वायरल था जयंत जी का, जिसमें जयंत जी ने ट्वीट किया है, खिचड़ी, बिरयानी या तहरी जो खाना हो खाओ। उसके बाद एक ट्वीट और वायरल करना है अगर होता है जिसमें कहते हैं चावल खाना इससे अच्छा खीर ही खाओ। तो इसका क्या मायने निकल करके सामने आते हैं, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, जयंत चौधरी जी एक बड़े राजनीतिक परिवार से आते हैं। कभी चौधरी चरण सिंह जी किसानों के मसीहा के रूप में पूरे देश में एक, एक अपनी नई पहचान बनाए थे और uttar pradesh के कई बार मुख्यमंत्री और देश के प्रधानमंत्री तक की यात्रा उन्होंने तय की थी। उनकी विरासत को जयंत चौधरी जी इसमें दिशा और दशा दे रहे हैं। हम समझते हैं जिस तरीके से लोगों ने कयासबाजी करके उन पर तरह तरह के कयास लगाए गए, उसी के प्रतिकार में उनका वो ट्वीट है। ट्वीट से कोई राजनीतिक निष्कर्ष नहीं निकाला जा सकता।
लेकिन कई राजनीतिक दल जो हैं वो ये कहते हैं कि अ, अ, अगर हम जयंत जी की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी में जुड़ सकते हैं। कई राजनीतिक विशेषज्ञ भी यही बात करते हैं और ट्वीट के इसी तरीके से मायने निकाले जा रहे हैं।
देखिए, जिसकी जैसी सोच वैसे उसका अर्थ। लोग अर्थ का अनर्थ भी निकालते हैं और अनर्थ में अर्थ भी ढूंढते हैं। लेकिन जयंत चौधरी जी एक गंभीर प्रकृति के उभरते हुए नेता हैं और अभी samajwadiparty गठबंधन में उन्होंने बड़ी ईमानदारी से साथ भी दिया, काम भी किया। गठबंधन में लोकदल के भी कई विधायक जीते। गठबंधन से जयंत चौधरी जी राज्यसभा में सांसद भी हुए हैं।
और डूबती नैया में कभी कोई पैर नहीं रखता है। 2024 लोकसभा चुनाव में भाजपा की विदाई होने जा रही है।
लेकिन अगर बात करते हैं राजभर के कई सारे, ओम प्रकाश राजभर के कई सारे बयान आते हैं, उस पर Akhilesh Yadav आग बबूला भी होते हैं। वो कहते हैं कई ऐसे विधायक हैं samajwadiparty के जो उनके संपर्क में हैं और खुद की उनकी बात हो रही, कयास लगाया जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन करने वाले हैं। ऐसे में जयंत चौधरी के इस तरीके के बयान को देखा जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन कर सकता है, ऐसा नहीं है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करने की कतार में करीब डेढ़ साल से लगे हैं श्री ओम प्रकाश राजभर जी। समाजवादी गठबंधन से निकलने के बाद लगातार उनका ये प्रयास था कि भारतीय जनता पार्टी में पहुंचकर हम मंत्री बने और लगातार तब से उनकी ये कवायद चल रही है। खुद की दाल तो अभी तक गली नहीं, खुद तो मंत्री अभी बने नहीं, मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं और दूसरों को मंत्री बनाने का ठेका ले रहे हैं। खुद का कहीं ठिकाना नहीं और दूसरों की ठेकेदारी कर रहे हैं। तो जैसे किसी भी नाटक में एक जोकर होता है, वैसे राजनीतिक पटल पर ओम प्रकाश राजभर जी एक विदूषक के रूप में काम करते हैं। इससे सिवाय उनकी कोई भूमिका नहीं है, ना उनके किसी वक्तव्य का कोई राजनीतिक अर्थ होता है। वो बिल्कुल विदूषक के रोल में अपनी भूमिका अदा करते हैं और इसीलिए राजनीति में उनको कोई गंभीरता से लेता भी नहीं है। अब फिर वो अभी तो भाजपा में सम्मिलित भी नहीं हुए, तो अभी तो लाइन नहीं लगाए हैं डेढ़ साल से। वो भाजपा के सलाहकार भी नहीं है और वो भाजपा के किसी बड़े पद पर भी नहीं है। तो samajwadiparty के विषय में वो, वो इस प्रकार के कयासबाजी कैसे लगा सकते हैं कि बहुत से विधायक उनके संपर्क में हैं? वो क्या है?
ले-, लेकिन महाराष्ट्र की राजनीति में जिस तरीके से उथल-पुथल हुई, उसके बाद लगातार कहा जा रहा है कि uttar pradesh में ऐसा हो सकता है।
हम कह रहे हैं कि बीजेपी तो लोकतंत्र को ख़त्म करने पर आमादा है ही। ये काम बीजेपी ही कर सकती है, क्योंकि इतनी घटिया सोच और किसी भी दल का नहीं हो सकता। मध्य प्रदेश में बीजेपी हारी थी, जनादेश कांग्रेस के पक्ष में गया था, कांग्रेस को तोड़कर उन्होंने सरकार बनाई थी। महाराष्ट्र में भी जिस तरीके से शिवसेना को तोड़ा, फिर उसके बाद शरद पवार जी की पार्टी को तोड़ा, तो तोड़ने वाले, तोड़ने की वाहवाही भले लूट लें, सच तो ये है कि अंदर से खुद भाजपा टूट चुकी है और अंदर से वो अपनी हार भी मान चुकी है, बैकफुट पर है। इसीलिए जब से पटना में विपक्षी दलों की नेताओं की बैठक हुई है, तब से भाजपा के लोग अनाप शनाप बयानबाजी पर उतारू हैं, तोड़फोड़ में लगे हुए हैं और ये जितना भी तोड़फोड़ करेंगे उतना ही एंटी बीजेपी एटमॉस्फेयर बनेगा, उतना ही लोगों में जनाक्रोश होगा, क्योंकि आम जनता भी ये देख रही है कि किस तरीके से बीजेपी पैसे के बल पर आज लोकतंत्र को ख़त्म करने पर आमादा है, विपक्षी पार्टियों को तोड़ने पर आमादा है, विधायकों की खरीद फरोख्त करके सरकार एन के प्रकार में विश्वास कर रही है, जनादेश का उल्लंघन कर रही है। जनादेश जिस पार्टी को मिलता है उसका सम्मान करने के बजाय ये पैसे के बलबूते पर तोड़ फोड़ करके जिस तरीके से सरकार बनने का पाप कर रहे हैं, स्वाभाविक रूप से ये इनके पक्ष में नहीं जाएगा, बल्कि ठीक इसका उल्टा होने जा रहा है। पार्लियामेंट में चुनाव में सभी विपक्षी पार्टियां एक मंच पे आएंगी और बीजेपी ने जो पाप किया है उसका एक एक हिसाब भी इनको चुकता करना पड़ेगा। 2024 लोकसभा चुनाव में इनकी विदाई भी होनी तय है, क्योंकि बीजेपी की उल्टी गिनती शुरुआत हो चुकी है। हिमाचल प्रदेश इनके हाथ से निकल गया, कर्नाटक भी इनके हाथ से निकल गया। अब अभी पांच प्रदेशों के फिर चुनाव होने हैं, जहां भी चुनाव होगा एक एक करके बीजेपी के हाथ से वो प्रदेश निकलेंगे। और जब भी 2024 का लोकसभा चुनाव होगा, 2024 लोकसभा चुनाव में भी इनकी इनकी विदाई हर हालत में तय है।
अच्छा, अभी बात हुई मध्य प्रदेश की, आपने बात की महाराष्ट्र की पटना की बात की। मध्य प्रदेश में अगर बात करें तो एक वीडियो वायरल होता है, बहुत ही गंदा वीडियो था जिसको चर्चा नहीं की जा सकती। उसके बाद देखते हैं मुख्यमंत्री खुद आदिवासी समाज के उस व्यक्ति की जिसके साथ इस तरीके की घटना हुई थी, उसके पैर धोते हुए नजर आते हैं। और उसी समाज की अगर हम बात करें, उसी समाज से हमारी राष्ट्रपति महामहिम भी बिलोंग करती हैं। आदिवासियों के लिए इस समय कहा यह जाता है, कई लोग ऐसे कह रहे हैं कि समय सही नहीं चल रहा, क्या वाकई में ऐसा है?
देखिए, कुल मिलाकर के जो मध्य प्रदेश में सीधी पेशाब कांड की घटना घटी है वो अत्यंत निंदनीय है। जातिवाद और धर्म के नाम पर नंगा नाच का इससे बड़ा कोई बीभत्स उदाहरण नहीं हो सकता है। रही बात मध्य प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी सीधी पेशाब कांड के पीड़ित आदिवासी युवक की जिस तरीके से पैर पखारे हैं, चंदन लगा करके क्षमा याचना गलती माने हैं, इससे साबित होता है कि भारत देश का लोकतंत्र बहुत सशक्त है।
यही लोकतंत्र है और यही वोट की कीमत है, जिसके नाते मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को उस आदिवासी नौजवान का पैर भी धोना पड़ा, तिलक भी लगाना पड़ा, क्षमा याचना भी मांगनी पड़ी। और यही नहीं, उस पत्नी, उसकी पत्नी को, जो आदिवासी बहन है, उसने भी स्वाभिमान के साथ मुख्यमंत्री के प्रस्ताव को न केवल ठुकराया, बल्कि कहा कि हमें पैसा वैसा ना चाहिए, हमें चाहिए हमारा आदमी। और ये ताकत लोकतंत्र की है, ये ताकत भारतीय संविधान की है, ये ताकत बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की है, जिसके नाते बड़े-बड़े लोग घुटना टेकते हैं। कभी माननीय प्रधानमंत्री जी कुंभ मेले में श्रमिकों का पैर धो करके दिखावा करते हैं, तो कभी माननीय मुख्यमंत्री जी मध्य प्रदेश पैर धो करके दिखावा करते हैं। ये दिखावा, ये छलावा नहीं चलेगा। बीच बाजार में जूता मारे, घर में आके माफी मांगे, बहुत नाटक हो चुका है। अब वो तो हमारा समाज का अंतिम व्यक्ति, गरीब व्यक्ति है, जो देश के सर्वोच्च पद पर बैठा हुआ है, संविधान प्रमुख है, देश का राष्ट्रपति है, माननीय द्रौपदी मुर्मू जी, उनके ही अधीन मंत्रिमंडल का एक मंत्री मंदिर के गर्भगृह में जाके पूजा करता है, क्योंकि ऊंची जात का है। वहीं पर इस देश की प्रथम नागरिक राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को बैरिकेडिंग के बाहर खड़े होकर के हाथ जोड़ करके मंदिर में प्रार्थना करने के लिए मजबूर होना पड़ता है। यह ऐसा इसलिए को आदिवासी समाज से ताल्लुकात रखती हैं। यही नहीं, इसके पहले जो माननीय महामहिम राष्ट्रपति जी थे रामनाथ कोविंद जी, उनके साथ भी यही सलूक हुआ था। जब राजस्थान के पुष्कर में ब्रह्मा मंदिर का दर्शन करने गए थे, वहां के पंडों ने भी उनको मंदिर के अंदर जाने से रोक दिया था, तो मंदिर की सीढ़ी पर माथा नवा करके वो वापस चले आए थे, इसलिए कि वो दलित थे। यही नहीं, इसी uttar pradesh में जब Akhilesh Yadav जी मुख्यमंत्री बहैसियत कालिदास मार्ग निवास को छोड़े भाजपा के नवनिर्वाचित सरकार के मुख्यमंत्री के लिए, यही भाजपा के लोगों ने उसी पांच कालिदास मार्ग को गंगा जल से धुलवाया था, क्योंकि Akhilesh Yadav जी पिछड़ी जात के थे। तो स्वाभाविक रूप से यह कुछ लोग धर्म के ठेकेदार बन करके इस देश के दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों को कीड़ा मकोड़ा से भी बदतर समझते हैं। यहाँ तक कि धर्म के नाम पर यह जानवरों की पूजा कर लेंगे, चिड़ियों पक्षियों की पूजा कर लेंगे, कीड़े मकोड़ों की पूजा कर लेंगे, लेकिन दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों को सम्मान देने में इनका विश्वास नहीं है। जब भी मौका पाएंगे इनको अपमानित करेंगे। यही इनकी घटिया सोच आज पूरे देश को एक सशक्त राष्ट्र के रूप में कहीं न कहीं बाधक बन रही है। और हिंदू राष्ट्र की मांग करने वाले लोग ऐसे मौकों पर चुप्पी लगा जाते हैं। आखिर दलित भी हिंदू है, आदिवासी भी हिंदू है, पिछड़े भी हिंदू हैं, तो हिंदुत्व राष्ट्र की मांग करने वाले लोग क्यों नहीं ऐसे अपमान की घड़ी में अपमानित करने वालों के खिलाफ आवाज़ उठाते हैं, बल्कि चुप्पे हो जाते हैं, क्योंकि उनको मौन सहमति और मौन स्वीकृति उनको मिलती है, उनकी बोलती बंद हो जाती है, चूहे के बिल में घुस जाते हैं। लेकिन अगर स्वामी प्रसाद मौर्य इन्हीं दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों के सम्मान, स्वाभिमान की बात करते हैं, तो स्वामी प्रसाद मौर्य का सिर काटने के लिए, हत्या करने के लिए, हत्या करने वाले को इक्यावन करोड़ इक्यावन लाख की सुपारी देने वाले, जीभ काटने वाले को इक्कीस लाख ग्यारह लाख की सुपारी देने वाले, हाथ कान नाक कान काटने के लोग के आमादा हो जाते हैं। डेढ़ दर्जन से ज़्यादा मेरी हत्या के लिए लोगों ने अपनी तरह तरह की सुपारियां दी हैं, सरकारी संज्ञान में भी है, लेकिन इस प्रकार की सुपारी देने वालों की सरकार साथ खड़ी है, क्योंकि स्वामी प्रसाद मौर्य भी पिछड़ी जाति के हैं। तो स्वाभाविक रूप से यह जाति और धर्म के नाम पर जो भेदभाव हुआ है, माननीय प्रधानमंत्री जी को अमेरिका में बोलते, बोल, बोलने के लिए मजबूर होना पड़ा। उन्होंने कहा कि हिंदू, अ, हमारे धर्म में और जाति के आधार पर भेदभाव नहीं होता, लेकिन उसी समय जिस समय स्टेटमेंट दे रहे थे, उसी के दूसरे दिन बाद, दो दिन बाद यहाँ पर महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को उसी धर्म और जाति के बिना पर अपमानित किया जा रहा था। तो स्वाभाविक रूप से ये घिनौना चेहरा एक एक करके सबके सामने आ रहा है। और मध्य प्रदेश में जो अभी घटी है, मात्र इसीलिए घटी है, उनको डर था कि कहीं मध्य प्रदेश के दलित आदिवासी पिछड़े मिल करके बीजेपी का सूपड़ा न साफ कर दें, इसलिए मजबूरी में पैर पखाड़ना पड़ा और तिलक लगा के क्षमा याचना मांगना पड़ा।
बात करें आज कांग्रेस की, तो आज बड़ा दिन था, लेकिन गुजरात में जो प्ली जो दाखिल हुई थी वो खारिज कर दी गई rahul gandhi की। दो साल तक चुनाव लड़ना लड़ने की बात हो रही है और जो सज़ा है वो सज़ा वैसे ही बरकरार है। इसको किस तरीके से देखते हैं? कई लोग कहते हैं कि डेमोक्रेसी के लिए बहुत बड़ा खतरा है।
देखिए, कुल मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी का लोकतंत्र में विश्वास नहीं, इसीलिए एक एक करके विपक्षी नेताओं के खिलाफ कभी ईडी तो कभी सीबीआई तो कभी इनकम टैक्स का दुरुपयोग करके उनकी आवाज़ को दबाने की लगातार कोशिश कर रही है। उससे बात नहीं बनता तो पार्टी को पैसे के बिना पर तोड़ने की कोशिश करती और उससे भी नहीं बात बनती तो चूंकि विधानसभा अध्यक्ष और लोकसभा अध्यक्ष ही सुप्रीम पावर होता है, किसी की संस्था जाएगी किसकी नहीं जाएगी, तो ऐसी हालात में जिसकी सरकार उसकी लाठी, तो स्वाभाविक रूप से जो कुछ भी हो रहा है ये लोकतंत्र को कुचलने का दुस्साहस किया जा रहा है। लेकिन न्यायपालिका में हमें विश्वास है, देर हो सकती है लेकिन अंधेर नहीं है। माननीय उच्च न्यायालय से न्याय नहीं मिला, लेकिन अभी माननीय सर्वोच्च न्यायालय का चौखट बाकी है। राहुल जी को माननीय सर्वोच्च न्यायालय जाना चाहिए। हमें पूरा विश्वास है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय से उनको न्याय जरूर मिलेगा।
पटना की बैठक की बात कर लेते हैं। पटना की बैठक में rahul gandhi मौजूद थे, केसीआर नहीं आए थे तेलंगाना से, और Akhilesh Yadav लगातार मिलने जा रहे हैं। और वहाँ पर अभी एक बड़ी रैली देखी गई थी जिसमें rahul gandhi जिस समय रैली में संबो-, रैली को संबोधन कर रहे थे उस समय काफ़ी लाखों की संख्या में भीड़ थी। तो कहीं ना कहीं कई राजनीतिक धड़े ऐसा भी बोल रहे हैं, कई राजनीतिक विशेषज्ञ ऐसा भी बोल रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि 2024 में जो लोकसभा चुनाव में जो महागठबंधन की बात की जा रही है वहाँ पर केसीआर, अ, सपोर्ट ना करें।
देखिए, अगर लोकतंत्र को बचाना है, संविधान को बचाना है, देश को बचाना है, तो सभी विपक्षी पार्टियों को एक मंच पर खड़ा होना पड़ेगा। और यदि सभी विपक्षी पार्टी एक मंच पर नहीं आती, जो कतराता है उसके हाथ कहीं न कहीं सत्ता पक्ष से दबे हुए हैं। इसलिए अभी नहीं तो मौके पर जरूर साथ खड़े दिखाई पड़ेंगे। हम समझते हैं कि जिस तरीके से आज आज़ादी के बाद भाजपा पहली ऐसी सरकार है जो देश को बेचने की शुरुआत की है। देश के सभी बंदरगाह बेच दिए, एयरपोर्ट बेच दिया, एयर इंडिया बेच दिया, सभी रेलवे स्टेशन बेच दिए, कई दर्जन ट्रेनें बेच दी, यहाँ तक कि एलआईसी जैसी बड़ी संस्था जिसमें दसियों लाख लोग काम करते थे उसको भी अदानी के हवाले कर दिया। यानी जिन सरकारी विभागों और सरकारी प्रतिष्ठानों में देश के नौजवानों को सरकारी नौकरियां मिलने की उम्मीदें थीं, उन उम्मीदों का भी गला घोंट दिया। तो स्वाभाविक रूप से ये देश बेचने की शुरुआत है। अगर और रह गए तो अभी कुछ विभाग बेचे हैं, सारा देश बेच देंगे तो देश भी खतरे में है, संविधान भी खतरे में है, क्योंकि जिस संविधान की कसम खा के सत्ता में ये लोग बैठे हैं सत्ता में बैठने के बाद वही लोग संविधान प्रदत्त अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े के आरक्षण को भी शून्य करते जा रहे हैं, निष्प्रभावी करते जा रहे हैं। तो स्वाभाविक रूप से संविधान को भी खतरा है, लोकतंत्र को खतरा इसलिए है कि आज बड़े पैमाने पर पैसे के बलबूते पर पार्टियां के विधायक सांसद खरीदे जा रहे हैं, तोड़े जा रहे हैं, सरकार तोड़ के बनाई जा रही है। लोकतंत्र की आवाज़ को दबाने के लिए विपक्षी पार्टी के नेताओं के खिलाफ ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स का दुरुपयोग किया जा रहा है। और अभी तक तो modi जी का करिश्मा था, modi जी का जादू खत्म हो गया, क्योंकि उसमें लंबे लंबे हवाई हवा हवाई घोषणाएं थी। वो हवा हवाई घोषणाएं आज तक नौ साल में अमली जामा नहीं ले पाई। आज पूरे देश का नौजवान बेरोजगारी का दंश झेल रहा है। जब से भाजपा सरकार आई, सरकारी नौकरियां गए, भूले बिसरे कभी कोई जगह निकाल विज्ञापन आया भी तो भ्रष्टाचार के बलबूते चढ़ गई। यही नहीं, आज महंगाई की आग में देश की जनता जल रही है। छोटी छोटी चीज़ों पर, जरूरत वाली छोटी छोटी चीज़ों पर जीएसटी लगाकर जिस तरीके से उनकी कीमतें आसमान पर गई हैं, आम लोगों का जीना दूभर हो गया। यहाँ तक कि आज जो डीजल भाजपा सरकार बनने के पहले छप्पन रुपये लीटर था, सौ के पास पहुंच गया। जो पेट्रोल कभी पैंसठ रुपये लीटर था, भाजपा सरकार में सौ के पार पहुंच गया। जो खाना बनाने वाला गैस सिलेंडर ढाई सौ रुपये मिलता था, वो बारह सौ रुपये में पहुंच गया। इस भाजपा सरकार ने तो बच्चों के मुंह का निवाला भी छीनने की कोशिश की। छोटे छोटे बच्चे जिनको प्रिय है दूध, दही, मक्खन, पनीर, मट्ठा, उस पर भी जीएसटी लगा दिया। तो स्वाभाविक रूप से महंगाई बेइंतहा बढ़ रही है। रही बात जीएसटी का भी बड़े पैमाने पर दुरुपयोग हो रहा है। जीएसटी की जांच के नाम पर लघु एवं मध्यम वर्ग के व्यापारियों से बड़े पैमाने पर अधिकारी धनादोहन कर रहे हैं। यहाँ तक कि आज पूरे देश में जहाँ जहाँ भाजपा सरकार है, अराजकता का माहौल है। तो स्वाभाविक रूप से अब तो नौ साल के काम का लेखा जोखा के आधार पर बीजेपी की मॉनिटरिंग होगी और अब तो इनकी उल्टी गिनती शुरुआत हो गई। हिमाचल इनके हाथ से निकल गया, कर्नाटक इनके हाथ से निकल गया। जहां भी चुनाव होगा वहां पर बीजेपी को सुपड़ा साफ होना तय है। और यहां तक कि 2024 लोकसभा चुनाव में भाजपा कोई ताकत लगा ले, कितना भी आर्थिक पैसे का दुरुपयोग कर ले, उसकी विदाई होनी तय है। क्योंकि आज जब से भाजपा सरकार आई है, देश में गरीबों की संख्या बढ़ी है। माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं, सार्वजनिक रूप से भाजपा के केंद्रीय मंत्री कहते हैं, भाजपा के सभी नेता कहते हैं कि हम अट्ठासी करोड़ लोगों, देश के अट्ठासी करोड़ लोगों को पाँच किलो दस किलो चावल देते हैं। अट्ठासी करोड़ लोगों को पाँच किलो दस किलो चावल देने का मतलब आपने अट्ठासी करोड़ लोगों को गरीब बना दिया है।
uttar pradesh के माननीय मुख्यमंत्री और उनकी सरकार कहती है, हमने uttar pradesh में 18 करोड़ लोगों को 10 किलो 5 किलो चावल दिया है, यानी 24 करोड़ में से 18 करोड़ लोग uttar pradesh में गरीब हो गए हैं जो 5 किलो 10 किलो चावल पर जिंदा रहने के लिए मजबूर हैं। तो स्वाभाविक रूप से इन्होंने देश की आर्थिक स्थिति की रेण मार दी, खोखला कर दिया। इन्होंने बेरोजगारों की फौज तैयार कर दी, गरीबों की फौज तैयार कर दी। गरीब को अगर, उस गरीब के बेटे को अगर नौकरी मिलती तो 5 किलो 10 किलो चावल के लिए उसको तरसना नहीं पड़ता। तो स्वाभाविक रूप से जब 88 करोड़ लोग आज गरीब हो गए हैं जो 5 किलो 10 किलो चावल को अपनी किस्मत मानते हैं, uttar pradesh में 18 करोड़ लोग गरीब हो गए जो 5 किलो 10 किलो चावल पर निर्भर रहते हैं, तो स्वाभाविक रूप से ये भारत है, यही उपलब्धि है इस सरकार की। तो अब तो लेखा जोखा होगा आर पार की और भाजपा की विदाई की पूरी तैयारी है, सारी विपक्षी पार्टियां मिल करके स्वाभाविक रूप से जो भाजपा ने पाप किया है उसकी सजा इनको देगी।
अंतिम प्रश्न पूछ लेते हैं, uttar pradesh की अभी बात करें, जब लोकसभा अभी जो विधानसभा चुनाव जो बीता है उसमें जो samajwadiparty की जो अहम जो नुकसान किया है वो mayawati ने किया है। 2024 में भी लोकसभा चुनाव है, अभी तक के बैठक, बैठक हुई पटना में, उसमें mayawati नहीं थी और अभी तक के किसी भी प्रकार से जुड़ाव की कोई बात नहीं दिखाई दे रही है। क्या लग सक-, लग रहा है आगे आने वाले समय में क्या mayawati से samajwadiparty बात कर सकती या जुड़ने की बात हो सकती है?
देखिए, अभी तो विपक्षी एकता की शुरुआत, इसलिए अभी अंतिम निर्णय कोई भी नहीं निकाला जा सकता। जो अभी नहीं है वो आगे भी अलायंस में खड़ा हो सकता है, कभी भी आ सकता है, कभी भी सम्मिलित हो सकता है। अभी तो दरवाजे खुले हुए हैं और अभी तो एक ही मीटिंग हुई ना, अभी तो पहली बैठक हुई है। पहली बैठक होते ही भाजपा बौखला गई, हताशा निराशा में अनाप शनाप बयानबाजी करने लगी। तो आगे आगे देखिए होता है क्या।
आगे आगे देखिए होता है क्या। साफ तौर से स्वामी प्रसाद मौर्य जी से बात हो रही थी, uttar pradesh की राजनीति की बात हुई, देश की राजनीति पर, राजनीति पर भी बात हुई और लोकसभा चुनाव में लगभग 8 महीने ही हैं। पटना में बड़ी बैठक हुई, उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें निकल करके आई। पीडीए का फॉर्मूले पर samajwadiparty चुनाव लड़ने वाली है। अब देखने वाली बात होगी आगे आने वाले समय पे क्या कुछ होता है। हर मुद्दे के लिए हम आपके से जुड़े हुए जो ज़मीनी नेता हैं उनके पास चलेंगे। अगर आपके भी कोई प्रश्न हैं और स्वामी जी से अगर आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्न जरूर लिखिएगा और अपना सुझाव हमें देते रहें। मैं हूं क्षितिजकांत, कैमरा पर्सन शुभम के साथ 4PM News Network के लिए। धन्यवाद।